हेलो फ्रेंद्स वेलकम बाक टो माई चैनल होप आप लोग अच्छ होंगे सवस्त होंगे तो अभी वॉक पर जा रही हूं और आज मैं यह बॉटल लेके चा रही हूं बहुत बहुत गर्भी है वहां पर तो बस व्लॉक की शुरुबात हमेशा मेरी इसी समय से होती है अभी म मैं जारी हूं रतनडीप में क्या लेना था रतनडीप में मुझे सबजी लेनी भी और खल लेना था ऊक्यारक पर चाहिए अपीस और बस यहां पर आ गईacity और मेरे साथ एक आच्छा हो गया यहां पर कि मैं अपना कार्ट जो लाई थी वह यहां पर चला ही नहीं, तो मैंने समान इनके पास रखवा दिया था, फिर लेके आई, तो फ्रेंट्स, अभी मैं आगे हूँ, वॉक करके, और देखो, और समान सब्सक्राइं, को वोकित् şekilde को बिल्वनी को गया है, आई मैं मैं आपफ सब्सक्राइं, तो मैंने सब्सक्राइएं, पॉर्छा मोदीता आई, अचला ए 설वा इस वह दो समें i तो मैंने ना यह दनिया और यह जो क्या था करी पते का यह सब समानना नीचे मैंने बेस्मेंट वहां पर ही रख पाते आता है काउंटर में रख पाते हैं तो देखो इतना एक गंटे में मैं वाक करके आई और इतना ड्राइ हो गया अलाग कि पूरा यह बहुत फ्रेश आज म मैंने वहां से लेके आई थी तो यहां पर इतना ड्राइव एदर है आगर आप मतलब कोई भी सब्जी अगर रख दोगे ना एक डेड़ गंटा तो पूरी ड्राइव हो जाएगी सूच जाती है तो आज मैं लाई थी यहां पर मैंने रवा साइस रवा राइस रवा राइस खाते हैं हमारे ठीकु मिकु अम्रूद बोन को बहुत पसंद है पर अम्रूद शाइड सेजन में मिल नहीं रहे हैं यहां पर तो नहीं मिल रहे हैं और जागे का तो मुझे पता नहीं और यह मैं थो थोड़ा बहुत अपना बेसिक नीत का सामान लेके आए थी तो खेर जब गई थी तो मेरे हाथ में ओरेंड बोटल मरेहां दोपिंग और बोटल जोप्टर दोब पेले इसलिए यहां पे 1 çीजी आप घचाल में यहां तहीं कि पॉरिए सिरी में को रहा ह 52 इस पर उरेस आप लगे दिन यहीं लेकिन हमें पता ही नहीं था कि इन चीजों का यूज क्या है और कैसे बनाई जाती है तो जब तक आप प्राक्टिकली उन चीजों को खाऊ ना तो समझ में नहीं आता है और यहां पे ना प्लांट्स बहुत ड्राय हो गयते तो रात में मैंने क्या पानी भी डाल दिया जाए क्योंकि लोग बोलते ना कि दिन में पानी नहीं डालना चाहिए बहुत गर्मी में इनको पानी नहीं देना चाहिए तो यही एक ऐसा टाइम था जब मैं पानी दे सकती थी, अर्ली मॉनिंग मैं नहीं उठती हूं, तो मैं अर्ली मॉनिंग देने का तो सवाल नहीं होता, अर्ली मॉनिंग इतने काम होते हैं घर के, तो फिर यह थुदा पेंडिंग हो जाता है, तो और सुबहे क्या होता है, बारिश जब गिरती है, तो कितनी अच्छी स्मेल आती है, वही स्मेल मुझे भी बहुत पसंद है, और रोहन को भी बहुत पसंद आती है यह स्मेल, तो वापस हाने के बाद मैं नॉमली चाय पीती थी, अब मैंने चाय का एक सब्सिट्यूट देखा है, तो कहवा टाइप क तो मुझे लगता है कि यह भी अच्छा है हेल्थ के लिए, चाय छोड़ सको तो छोड़ दो, लेकिन क्या है कि चाय का एक जिसको लट लग जाती है, तो मुझे चाय की लट है, मतलब इसमें कह सकती हूँ, तो मैंने एकदम पिंच इसमें चाय की पती डाली है, और यह डाल तो इसके बाद मैंने इसमें नीमू डाल दिया था, चीनी नहीं एड किया है, क्यूंकि चीनी एड करने से फिर वही है कि क्यालोरीज तो आही जाती है, तो यह इसका कलर आ गया, बॉइलिंग होने तक, मुझे तो यह पर्सनली बहुत मतलब अच्छी लगने लगी है धीरे तो रात को मैं यही पीती हूँ तो इस चाय के साथ आप सभी को Гुद्नाइट और शुब राती और मिलते हैं नेक्स मोर्निंग आप लोगों से ये मॉर्निंग 11 बजे के आसफास का व्लोग है तो मुझे लगा कि क्या खाना चाहिए ये दही मैंने खुद जमाया था तो पहले भी जमाती थी यहां आके पहली बार मैंने ये दही जमाया और काफी अच्छा जमाता दही तो मेरे पास समोसे रखे थे छोले रखे थे फिर मैंने अनियन काटा क्योंकि ये लेट 11 बजे के आसफास मुझे लगा कि ब्रंच टाइब का कुछ खा लेते हैं और कुछ मन हो रहा था कुछ और ये चीज़ें दोनों मेरे पास रखी थी या तो मैं वेस्ट करती और अपने कुछ और बनाती तो मुझे वेस्ट करने का बिल्कुल मन नहीं हुआ क्योंकि मेरा फेवरिट है समोसा और छोले चाट कि मैंने नेपाल में खाई थी तो मुझे बहुत-बहुत-बहुत पसंद है लेको जो चाट लवर होते हैं वह उनको समझ में आ जाता है कि हां इसको इस दंग से भी बनाया जाता है हमेशा एक जैसे डंग से आप टिकी आलू की टिकी लो और उसमें यह सब डालो तो अलंकि इसका सब्सिटूट भी है समोसा था तो समोसा चाट भी बहुत अच्छी लगती एक बार आप जरूर इसे घर में ट्राइब करेगा अलंकि यह सब अलंकि वस्तोर बीचाट भी डर्या बार यूसे दो और प्रचाट में बहुत पसंद में अंग चाट मशा रहाँ था लगती जन नहीं पसंद है वो दो खिए अदोर प्रचाट कर सकते हैं हरी दनिया भी डाल सकते हैं तो यह लुग कुछ ऐसा आया था और मुझे बहुत ब आप लोग बताना आप लोग कैसे बनाते हो समूसा चार्ट क्योंकि इसमें मुझे कुछ effort डालना नहीं था सब कुछ मेरे पास रखा हुआ था तो मैंने फटा फट बना दिया है ना और ये एक तरह से मतलब होता है कि आपके पास इसमें प्रोटीन भी पहुंच गया और आप पर से मैंने थोड़ी सी पापरी डाल दी थी थोड़ा क्रंची टेस्ट आने के लिए क्योंकि समोसा जो है चोले के साथ सौफ्ट हो जाता है तो क्रंची लुक लाने के लिए थोड़ी सी डाली थी अगर आप चाहो तो आप ज्यादा भी डाल सकते हो है ना नमकीन खुर में होते हैं वह भी डाल सकते हो थोड़ा क्रंची टेस्ट आ जाता है मैं पिछली बार जो ब्राउन शुगर लाई थी वह बहुत अलग थी उसमें ग्रैनूल से है ना और यह एकदम पाउडर फॉर्म में है तो मुझे समझ में नहीं कि मुझे ग्रैनूल वाली ज्यादा अच् फ्राइपन छोटा वाला चेंज कर लेजिए उसका नॉन्स्टिक की नॉन्स्टिक जो वह है कोटिंग वह जा रही है तो मैंने यह मंगाया था एमजोन से बहुत ही सस्ता मिला था इंक 170 का और मुझे मेरे पास अलड़ी पैंस थे मुझे स्मॉल साइस का ही चाहिए था और और एक मैंने और मंगाया है वो आएगा तब मैं दिखाती हूँ हलांकि इस पे मैंने ओमलेट बनाया था बहुत बहुत अच्छा बनाता हूँ और इसकी कोटिंग अच्छी है बहुत लाइट वेट है और इसमें मतलब आराम से आप इसे यूज कर सकते हो जैसे है ना हैवी सेवन या एट में लिया था मैंने तब यह 800 रुपीज का मिला था मुझे और यह है 170 का तो फेर डील रही बहुत सस्ता मिल गया और पहली बात तो समझ में नहीं आता है अभी शाम को यहां पे एकदम से बहुत बहुत ज़दा आधी चलने लगी थी तो यह ठक से सोफे पे गिरा और इनका यह ग्लास तूट गया है और यह हमने बनाया था कोल खता में इतना अच्छे से चला सब कुछ है ना बहुत लगा हाटिंग लगता है कोई चीज तूट जाती है तो मुझे बहुत बहुत खराब लगता है नुकसान से नहीं लगता है पर मुझे पता नहीं एक दम नहीं अच्छा लगता है कि कोई चीज तूट जाए और इस तरह का नुकसान हो जाए ना अभी बोलते हैं एक और एक ग्यारा होते हैं अगर आप यही होता है कि आप चीजों को रिपेर कराते रहो रिपेर कराते रहो तो आप आगे बड़ी नहीं पाते हो तो अगर चीजे बनी रहती है और आप फिर नई चीज लेते हो तो अडिशनल हो जाता है यह चीज मुझे अच्छ लगती है और यह कांच निकालना मतलब अभी क्या है कि मैं और विकास हैं खेर बच्चों से भी नहीं उठवाती हूं और यह देगो सोफे पे भी पूरा गिर गया था तो यह उठाने में ना यह मेरे आहाथ में छुप गया था तो अब क्या है कि अब कोई option भी नहीं है यहां पे जो मतलब house helpers हैं तो बहुत ज्यादा professional है इनको खुद भी होता है कि यह जैसे ही आती है इनको जाने का होता है कि मुझे जल्दी जाना है मुझे और भी कहीं जाना है तो यह मैंने कहीं पढ़ा था कि अगर आप भीगी हुई bread से इसे करते हो ना तो यह कांच जो है इसमें आ जाएगा तो मैं कोशिश कर रही थी हा काम नहीं बना यहां पर देखो अभी भी कांच थी और कांच यह नीचे गिर रही थी है ना यह मुझे डर था कि किसी के पैर में ना चुप जाए और सबस्यादा प्रॉब्लम मिझे अपने से ही होती है मैं ही सबस्यादा यहां परना केरलेस हुआ हुआ है दर लग गया अगर आपके पास कोई पैट है ना तो आप सच में बहुत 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 लगी हो कि मुझे लगदा है पैट आपको जितना टाइम देते हैं और जितना आपके लिए लोयल होते हैं उतना कोई भी नहीं होता तो लोयल्टी का टेस्ट अगर करना है तो पैट के साथ आप मतल बहुत अच्छा टाइम जाता है इंके साथ स्विविंग पूल खाली हो गया बिल्कुल एक दम सड़नली इतनी तेज हवा आई ना स्विविंग पूल एक दम फटा फट खाली हो गया कितना अच्छा मौसम हो गया सच वेट्स रिक्वाइड हा बहुत ज्यादा गर्मी थिया देख रहो कितनी तेज हो चल रहा हुआ यह हमारे चीकु को क्या हो गया चीकु को क्या हो गया हाँ देखो कैसा हो जाता है यह ऐसी आली राती है यह थी खड़ी थी ना टीन शेट्स यहां पर जो सब गिर गया है फ्लाट हो गई है बचारे इतनी ज्यादा यह ऐसी खड़ी थी ना गई है यह ऐसी खड़ी थी और यह ऐसी हो गई है बाहर देखो कितनी जबर्दस वारिश हो गई है और उपर यह पिसमी भी करक रही है पूल पूरा खाले हो गया सेमिंपूल बस इसी के साथ इसी प्यारे मौसम के साथ मैं अपने व्लॉग को एंड करती हूँ अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए देखते हैं इसके लिए दिल से शुक्रिया और क्या होता है न कि कोई एफ़र्ट करता है अगर आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब करेंगे तो बहुत बहुत अच्छा लगता है और यह कहीं न कहीं मौटिवेशन भी होता है और मौसम देखो कितना अच्छा है आप लोग बताना आपकी शेयर में इस समय मौसम कैसा है हलाएंकि नेक्स से तो यह बहुत हुमिड हो गया था है यहां